नमस्कार दोस्तों, मैं Jaiprakash Silaich आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का हमारा क्वेश्चन है, find the centre and radius of the circle in which sphere x square plus y square plus z square minus two y minus four z equals to eleven is cut by the plane x plus two y plus two z equals to fifteen. वृत्त का केंद्र तथा त्रिज्या ज्ञात कीजिए जो समतल x plus two y plus two z बराबर पंद्रह द्वारा गोले x square plus y square plus z square minus दो वाई माइनस चार जेड बराबर ग्यारह के प्रतिच्छेद से प्राप्त होता है। तो हमें कोई गोला दे रखा है, मान लीजिए हमारे पास कोई गोला है, इसको कोई प्लेन कट कर रहा है। जैसे इसको प्लेन कट करेगा तो इसका कुछ पोर्शन वो होगा प्लेन के ऊपर होगा और कुछ पोर्शन प्लेन के नीचे होगा, और जो हमारे कट करने से जो पोर्शन प्राप्त होगा वो हमें एक सर्किल प्राप्त होगा। तो ये जो सर्किल है, ये इस सर्किल के जितने ही पॉइंट हैं वो प्लेन को भी सेटिस्फाई करेंगे और साथ ही साथ SPHERE को भी सेटिस्फाई करेंगे। तो हमें जो ये सर्किल प्राप्त हुआ है इसका सेंटर तथा रेडियस, इसका केंद्र तथा त्रिज्या प्राप्त करनी है। तो ये हमारा गोला है, इस गोले को किसी समतल ने काटा, काटने पर ये तो गोले का केंद्र है, ये गोले की त्रिज्या है, ये गोले के केंद्र से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई स्मॉल पी है और मैंने स्मॉल are माना है वृत्त की त्रिज्या को। तो स्टार्ट करते हैं। Given equation of the sphere, दिए गए गोले का समीकरण है वो है x square plus y square plus z square minus two y minus four z equals to eleven. इस इक्वेशन की सहायता से इसका सेंटर और रेडियस फाइंड आउट करनी है। तो सेंटर और रेडियस प्राप्त करने के लिए हम जनरल इक्वेशन से कंपैरिजन करके भी प्राप्त कर सकते हैं और हम इसके सेंटर रेडियस फॉर्म से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो मैं इसका केंद्र और त्रिज्या प्राप्त करने के लिए इसका जो केंद्र त्रिज्या रूप है उसमें बदल रहा हूँ, आप चाहें तो व्यापक समीकरण से तुलना करके भी प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक्स स्क्वायर का पद एक साथ लिखे, वाई के जो भी पद थे तो y square minus two y मैंने एक साथ लिख दिए, जेड स्क्वायर और माइनस फोर जेड, जेड के जितने पद थे उन्होंने एक साथ लिख दिए, और जो अचर पद था वो राइट हैंड साइड में है, नहीं होता तो मैं राइट हैंड साइड में ले जाता। अब इसमें एक ही पद है तो इसको एज it is लिख दिया। यहाँ पे इसका पूर्ण वर्ग बनाने के लिए, इसको कंप्लीट स्क्वायर बनाने के लिए जो y का कोफिशिएंट है उसको मैंने टू से डिवाइड किया और उसका होल स्क्वायर किया, तो y का कोफिशिएंट है माइनस टू, उसको टू से डिवाइड किया तो माइनस वन और उसका होल स्क्वायर किया तो एक, तो मैंने एड वन जो है वो ऐड कर दिया, एक जोड़ दिया। अगर लेफ्ट साइड में मैं एक जोड़ूंगा तो राइट हैंड साइड में मैंने एक जोड़ दिया, ताकि इक्वेशन क्या रहे, बैलेंस रहे। यहाँ पे जो जेड का गुणांक है वो माइनस चार है, माइनस चार में दो का भाग दिया और फिर उसका स्क्वायर किया तो मुझे जो सोल्व करने पर प्राप्त होगा वो चार प्राप्त होगा, फोर प्राप्त होगा। तो मैंने four add left hand side में भी कर दिया और राइट हैंड साइड में भी कर दिया। अब मेरा जो ये है एक्स स्क्वायर, उसको मैं एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर भी ले सकता हूँ और चाहे तो एक्स स्क्वायर रहने दो, कुछ फर्क नहीं पड़ता। Y square minus two y plus one है वो वाई माइनस वन का होल स्क्वायर हो गया, और z square minus four z plus four है वो जेड माइनस टू का होल स्क्वायर हो गया। और राइट हैंड साइड में हमें ऐड करने पर इलेवन प्लस वन ट्वेल्व है, फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन और सिक्सटीन होता है फोर का स्क्वायर।
तो अगर इस समीकरण की तुलना मैं गोले के केंद्र त्रिज्या रूप, जो कि हमारा होता है x minus ए का whole square plus y minus b का whole square plus z minus c का होल स्क्वायर का इक्वल टू जो आर स्क्वायर होता है उससे तुलना करेंगे तो इसका सेंटर ए बी सी प्राप्त हो जाएगा और रेडियस प्राप्त हो जाएगी। तो मैंने इसकी तुलना की तो मुझे जो सेंटर मिला वो मिला जीरो वन और टू और रेडियस मिली मुझे फोर। तो मैंने लिखा गोले का केंद्र centre of sphere is equal to zero comma one comma two, centre of sphere मुझे मिल गया जीरो वन टू, जिसे मैंने सी से डिनोट किया है, और त्रिज्या इसकी गोले की वो कैपिटल आर से रिप्रेजेंट किया जो कि चार के बराबर है, फोर के इक्वल है। अब मुझे दो चीज़ें प्राप्त करनी है, एक तो मुझे वृत्त का केंद्र प्राप्त करना है और एक वृत्त की त्रिज्या प्राप्त करनी है। तो सबसे पहले मैं वृत्त की त्रिज्या प्राप्त करूंगा। तो वृत्त की त्रिज्या किस प्रकार प्राप्त करते हैं, हम पढ़ चुके हैं प्रीवियस लेक्चर में कि आर बराबर होता है root r square minus p square. तो मुझे कैपिटल आर तो मैंने प्राप्त कर लिया, अब मुझे जो स्मॉल पी है वो प्राप्त करना है, और स्मॉल पी होता है गोले के केंद्र से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई। स्मॉल पी गोले के केंद्र से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई, यानी जो लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर है from the centre of sphere to the plane, वो हमारा होता है स्मॉल पी। तो हमने कहा स्मॉल पी बराबर गोले के केंद्र सी जीरो वन टू से समतल x plus two y plus two z equal to fifteen पर डाले गए लंब की लंबाई। यदि हम पी का मान ज्ञात करें तो जो गोले का केंद्र है सेंटर जीरो वन टू और जो प्लेन की इक्वेशन है x plus two y plus two z equal to fifteen, तो इसके केंद्र से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई ज्ञात कर रहे हैं। तो पी इक्वल टू होगा प्लस माइनस एक्स के स्थान पे जीरो रखेंगे, वाई के स्थान पे वन रखेंगे, जेड के स्थान पे टू रखेंगे और जो फिफ्टीन है उसको लेफ्ट हैंड साइड में ले आएंगे। तो हमारा एक्स के स्थान पे जीरो रखा, प्लस टू इंटू वाई की वैल्यू वन रखी, प्लस टू इंटू जेड की वैल्यू टू रखी और जो फिफ्टीन को लेफ्ट हैंड साइड में ले आए और अपॉन में आ गया रूट में एक्स के गुणांक का स्क्वायर प्लस वाई के गुणांक का स्क्वायर प्लस जेड के गुणांक का स्क्वायर, कोफिशिएंट ऑफ एक्स का whole square plus coefficient of y का whole square plus coefficient of z का होल स्क्वायर। इसे अगर हम सोल्व करें तो हमारा हो जाएगा small p equals to zero plus two plus four, two plus four six और माइनस फिफ्टीन, तो plus minus minus nine upon में रूट में नाइन। ये प्लस माइनस इसलिए लेते हैं ताकि पी हमेशा पॉजिटिव प्राप्त हो। तो यहाँ पे नेगेटिव है तो मैं यहाँ पे भी नेगेटिव साइन ले लूँगा ताकि मेरा पी पॉजिटिव मिल जाए। तो मुझे पी मिला, पी बराबर nine upon root nine, root nine equals to three. तो मुझे जो पी की वैल्यू मिल गई वो मिल गई पी इक्वल्स टू थ्री। अगर पी बराबर थ्री मिल गया तो मैं वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कर सकता हूँ। तो वृत्त की त्रिज्या बराबर small r equals to capital R square minus small p का होल स्क्वायर। अगर इसमें कैपिटल आर की वैल्यू जो हमने निकाली थी फोर थी, तो फोर का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर इसे मैं सोल्व करूंगा तो रूट सिक्सटीन माइनस नाइन और ये हो गया रूट सेवन। तो जो हमारी जो रेडियस ऑफ सर्किल है वो रूट सेवन प्राप्त हो गई, यानी जो हमारा जो स्मॉल are है वो रूट सेवन मिल गया हमें। तो हमें वृत्त की त्रिज्या प्राप्त हो चुकी है। अब हम वृत्त का केंद्र ज्ञात करेंगे। जब भी हमें वृत्त का केंद्र ज्ञात करना हो तो सबसे पहले हम लाइन सी डी की इक्वेशन लिखेंगे, जहाँ सी सेंटर ऑफ SPHERE है और डी सेंटर ऑफ सर्किल, सर, जो अपना सर्किल है और प्लेन पे स्थित है। तो सबसे पहले रेखा सी डी का समीकरण, equation of line C D, इसे हम सममित रूप में सिमेट्रिक फॉर्म में लिखेंगे। तो x minus x one, तो ये जो रेखा है वो सेंटर से गुजर रही है तो जीरो वन टू से पास हो रही है, तो x minus x one इसका मतलब x minus zero, y minus y one, तो वाई वन की वैल्यू यहाँ वन है, z minus z one तो z की वैल्यू यहाँ पे टू है। साथ ही साथ इस जो रेखा के जो डायरेक्शन रेशियोज होंगे वो इस प्लेन के परपेंडिकुलर के डायरेक्शन रेशियो हैं और वो हमेशा प्लेन की इक्वेशन से प्राप्त होंगे और प्लेन में x का कोफिशिएंट, y का कोफिशिएंट और z के कोफिशिएंट से लिखेंगे। तो प्लेन में x का कोफिशिएंट है वन, प्लेन की जो समीकरण है, समतल का जो समीकरण है उसमें y का गुणांक है वो टू है और z का गुणांक, z का कोफिशिएंट है वो भी टू है। तो हमें जो रेखा समीकरण प्राप्त हुआ है वो प्राप्त हो गया x minus zero upon one, y minus one upon two, z minus two upon two. इसके बराबर हम अपनी तरफ से कोई भी कांस्टेंट मान सकते हैं। ये मैंने मान लिया कि ये लैम्डा है, लेट या से जो भी हम कहें। इसको सोल्व करने पर इस रेखा पर किसी बिंदु के निर्देशांक प्राप्त हो जाएंगे। तो हम कहेंगे इसको मैंने कोई रेखा मान लिया, मान लीजिए रेखा है, कोई भी क्वेश्चन दे सकते हैं। मैंने इसको कहा रेखा दो, तो मैंने कहा रेखा दो पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक ये रेखा दो ये है, इस पर कोई बिंदु लेंगे तो उसके निर्देशांक हमें प्राप्त होंगे। सबसे पहले इस लाइन को इसके साथ सोल्व करेंगे तो ये वन मल्टीप्लाई में होगा लेमडा, तो x की वैल्यू में प्राप्त होगी लेमडा। Y की वैल्यू प्राप्त करेंगे तो ये टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो two lambda, minus one right hand side जाएंगे तो प्लस वन, तो ये हो जाएगा टू लेमडा प्लस वन। और इसी प्रकार z की वैल्यू प्राप्त करेंगे तो टू लेमडा प्लस टू। ये हमें इस रेखा पर कोई बिंदु मिल गया। हमने मान लिया कि ये जो बिंदु प्राप्त हो वो डी के निर्देशांक है, यानी वृत्त का केंद्र है। तो हम यह कहेंगे माना वृत्त का केंद्र सेंटर ऑफ सर्किल डी के निर्देशांक lambda comma two lambda plus one comma two lambda plus two है, तब let the center of the let the coordinate of center D is lambda comma 2 lambda 1 comma 2 lambda 2, then अगर ये जो पॉइंट है ये वृत्त के केंद्र के निर्देशांक हैं तो ये जो वृत्त का केंद्र होता है वो हमेशा समतल के समीकरण को संतुष्ट करता है, और समतल के समीकरण को संतुष्ट करेगा तो समतल के समीकरण में हम रखेंगे तो x के स्थान पे मैंने रखा लैम्डा, y के स्थान पे रखूँगा मैं टू लैम्डा प्लस वन, तो ये हो जाएगा two into two lambda plus one. Z के स्थान पे भी रख, जेड के स्थान पे मैं रखूँगा टू लैम्डा प्लस टू और इक्वल टू है मेरे पास फिफ्टीन। इसे अगर मैं सोल्व करूँगा तो लैम्डा, इसको इससे मल्टीप्लाई करूँगा तो फोर लैम्डा, इसको इससे लैम्डा मल्टीप्लाई करेंगे तो भी फोर लैम्डा, टोटल मिला के मुझे मिल गया नाइन लैम्डा। इसी प्रकार अगर मैं ऐड करूँगा तो टू और प्लस फोर सिक्स, ये six equal to fifteen. Solve करने पर हमें ये इक्वेशन प्राप्त होगी, सिक्स राइट हैंड साइड में जाएगा तो nine lambda equal to nine, nine lambda equal to nine, तो लैम्डा की वैल्यू मुझे प्राप्त हो जाएगी वन। और जैसे ही मैं लैम्डा का मान इस बिंदु में रखूँगा तो हमें जो केंद्र के निर्देशांक होंगे वो प्राप्त हो जाएंगे। इसलिए वृत्त का केंद्र centre of circle D equal to, जो डी के निर्देशांक है वो हमें प्राप्त होंगे। लैम्डा मान मैंने एक रखा तो ये हो गया एक, यहाँ पे एक रखा तो दो से मल्टीप्लाई करके और एक जोड़ेंगे तो थ्री हो जाएगा। यहाँ पे मैंने लैम्डा एक रखा तो ये हो गया फोर, तो मुझे वृत्त का केंद्र प्राप्त हो गया one comma three comma four. Radius मैं पहले प्राप्त कर चुका, ये हमारा आंसर है। आर एस प्री दो हज़ार सात, दो हज़ार तीन, उन्नीस सौ पचानवे में पूछा गया क्वेश्चन है, वृत्त x square plus y square plus z square minus two y minus four z minus eleven equal to zero comma x plus two y plus two z minus fifteen equal to zero की त्रिज्या है। ऑप्शन है two root three, two root two, root ten, root seven. इसी प्रकार R P S C H M दो हज़ार दो, ए एम यू दो हज़ार पाँच में पूछा गया क्वेश्चन है, समतल x plus two y plus two z equal to fifteen, गोले x square plus y square plus z square minus two y minus four z equal to eleven को किस त्रिज्या के वृत्त में काटता है? ऑप्शन है दो रूट सात, तीन रूट पाँच। अगर इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर चुके हैं तो हमें पता है कि इसकी जो रेडियस आएगी वो रूट सेवन आएगी, तो हमारा ऑप्शन इसमें फोर सही हो जाएगा, इसमें ऑप्शन टू सही हो जाएगा। लेकिन इस क्वेश्चन के बारे में कुछ और जानकारियाँ भी हैं जो हमें एग्जाम टाइम में होनी चाहिए, जो कि हमारा टाइम सेव करती हैं। तो वो क्या-क्या चीज़ें हैं वो देखिए। अगर हम ट्रिपलेट की बात करें, त्रिक की बात करें, तो हम पढ़ चुके हैं कि जैसे तीन चार पाँच ट्रिपलेट बनाते हैं, त्रिक बनाते हैं। इसी प्रकार पाँच बारह तेरह सात चौबीस पच्चीस, ये सभी ट्रिपलेट बनाते हैं।
और ट्रिपलेट में सब सबसे बड़ी भुजा है वो यहाँ पे जो सबसे छोटा ट्रिपलेट है और उसमें सबसे बड़ी भुजा है वो पाँच है, लेकिन हमारी जो वैल्यू है ये पाँच से भी छोटी है, तो ये तीनों मिलके कभी भी ट्रिपलेट नहीं बनाएंगे। और अगर ट्रिपलेट नहीं बनाएंगे तो आंसर जो हमें मिलेगा वो इरेशनल नंबर मिलेगा, क्योंकि ये नेचुरल नंबर है, ये नेचुरल नंबर है, या फिर ये कहें दोनों रेशनल नंबर हैं, तो ये हमेशा इरेशनल नंबर मिलेगा। अगर ये ट्रिपलेट होते तो श्योर थे कि ये हमारा ये नंबर भी नेचुरल नंबर मिलता, तो आंसर इरेशनल नंबर आना चाहिए, एक चीज़। दूसरा, अगर हम ये कहें कि जैसे क्वेश्चन x square plus y square plus z square, इसमें यहाँ पे एक्स का पद नहीं है और यहाँ पे माइनस इलेवन है। अगर इसी क्वेश्चन में अगर एक्स का पद नहीं हो और यहाँ पे ट्वेंटी कर दें तब यहाँ पे आर की वैल्यू क्या प्राप्त होगी वो आपको पता होना चाहिए। तो आप सोल्व करके देखना, यहाँ पे अगर माइनस इलेवन की जगह माइनस ट्वेंटी होता तो आंसर में क्या चेंज होता, यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी प्राप्त होती, पी कितना प्राप्त होता और उससे ये जो रेडियस है वो कितनी प्राप्त होती। तो हमें पता है कि अगर ये चेंज करेंगे तो सेंटर चेंज नहीं होगा, सेंटर चेंज नहीं होगा, प्लेन चेंज नहीं है तो पी चेंज नहीं होगा, तो पी हमारा थ्री रहेगा। रेडियस आप देखना कितना चेंज होता है और उसके अकॉर्डिंग ये भी देखना ये ट्रिपलेट बनाते हैं नहीं बनाते, और अगर ट्रिपलेट बनाते हैं तो इसका आंसर कितना आना चाहिए। दूसरी चीज़ हमें ये भी पता होना चाहिए कि इस प्रकार के क्वेश्चंस हैं वो कई बार आ चुके, तो ऐसे क्वेश्चन में छोटे मोटे चेंज करने पर क्या फ़र्क पड़ रहा है वो हमें पता होना चाहिए। तो ये कई बार जैसे इस क्वेश्चन में माइनस फिफ्टीन की जगह प्लस सेवन आ जाएगा तो फिर इसमें क्या चेंज होगा, तब हमारा ये पी चेंज हो जाएगा, थ्री ना चेंज, थ्री ना आकर कोई दूसरी पी की वैल्यू आएगी। आंसर क्वेश्चन में भी यहाँ पे अगर एक्स का पद और आ जाए तो फिर सेंटर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, सेंटर में क्या चेंज होगा वो हमें पता होना चाहिए। तो इस टाइप के दो तीन क्वेश्चन कई बार आठ दस एग्जाम में आ चुके, तो ऐसे क्वेश्चन तो हमें बिल्कुल माइंड में हमारे सेट होने चाहिए और जाते ही हमारा आंसर दस सेकेंड के अंदर हो जाना चाहिए। दूसरी चीज़, अगर क्वेश्चन में एग्जाम में क्वेश्चन यही दे दे लेकिन रेडियस न पूछे और हमसे सेंटर पूछ ले, तो हम उसको मिनिमम टाइम में कैसे करें, उसका क्या आ, क्या प्रोसेस अपनाएंगे। तो सबसे पहले हम equation of line C D लिखेंगे और equation of sign line C D है एक्स माइनस जीरो यानी x, y minus one, z minus two, upon में इसके हम लिखते हैं प्लेन की इक्वेशन से एक्स वाई जेड के गुणांक जो कि हैं one two two, one two two. लेकिन जो हमारे वन टू टू हैं वो हैं डायरेक्शन रेशियो ए बी सी। और अगर आपको डायरेक्ट सेंटर लिखना है तो सबसे पहले डायरेक्शन रेशियो को दिक अनुपात को दिक कोज्याओं में बदलो, और दिक अनुपात को अगर दिक कोज्याओं में बदलना है तो प्रत्येक के बटे में root a square plus b square plus c square का भाग देंगे। और हमें पता है कि अगर ए की वैल्यू एक हो, बी की वैल्यू दो और सी की वैल्यू दो हो, तो root a square plus b square plus जो सी स्क्वायर है वो होगा रूट वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, और सोल्व करने पर थ्री आएगा। तो मुझे सब में थ्री से डिवाइड करना है।
ये आपको पता भी होना चाहिए कि इसको डायरेक्शन रेशियो को डायरेक्शन कोसाइन में बदलेंगे तो थ्री से डिवाइड करते ही बदल जाएगा और इनके वर्गों का योग हमेशा एक आना चाहिए। तो ये बहुत ही मिनिमम टाइम में करने वाला प्रोसेस है। इसके आगे हम लिखेंगे p की वैल्यू जो हमें तीन प्राप्त हुई है, तो इसके आगे अगर मैं लिखूं तीन और अगर अब मैं इसको सोल्व करता हूं तो मुझे सीधा सेंटर मिल जाएगा। इसको इससे मल्टीप्लाई किया वन आया, तो ये जो पहली वैल्यू है वो मेरी वन आएगी। इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो three into two by three करेंगे तो टू आएगा, माइनस वन उधर जाएगा, प्लस वन ऐड होते हैं ये कितना आ गया, थ्री आ गया। इसको इससे सोल्व करेंगे टू और माइनस टू इधर जाते हैं plus two, two plus two four, ये हमारा डायरेक्ट सेंटर आ गया। तो अगर हमें चाहे सेंटर पूछे चाहे रेडियस पूछे, कितना भी कमज़ोर विद्यार्थी हो मैक्सिमम एक मिनट, इंटेलिजेंट बच्चे मैक्सिमम दस सेकेंड।